मद्यप्रदेश मेट्रो रेल में कई प्रकार की वैरियर्स वेकंसी पोस्ट जारी किया गया जिसमें आपको ITI और दस्वी और डिप्लोमा ग्रेजवेशन के कौलिफीकेशन पे पोस्ट एक्टिवेट की गई हैं तो कैसे आप इसमें आवेदन करेंगे इसके बारे में हम complete process देखने वाल हैं आवेदन फार अप्लाई करने के जो starting date है 29 अगर्स दोहजारतेईस इसकी last date 29 सिप्टमबर दोहजारतेईस यहां से आप advertisement और link को download कर सकते हैं सबसे पहले आपको इस space पर visit करना है इसका link हमने already नीचे description में mention कर दिया है यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको इसमें registration करना पड़ीगा इसके लिए आपको click here for new registration के option पर click करना है इसके बाद application form कुछ से प्रकार से आपको दिखाया जगा सबसे पहले इसमें अपना first name लिखेंगे इसके बाद यहाँ पर middle name है तो लिख सकते नहीं तो आपको इसे एक हाली छोड़ेंगे आप mail है याप female है इसके बाद 10 अंक की mobile number लिखनी है वही mobile number दोबारा से यहाँ पर लिखेंगे इसके बाद यहाँ पर email ID लिखनी है और वही mail ID दोबारा से यहाँ पर लिख लेंगे इसके बाद generate OTP के option पर click करना है इसके बाद आपको यहाँ पर capture code मिल जाती है इस box में आपको लिखना है और इसके बाद submit के बटन पर click करना है click करने के बाद आपको message मिलेगा जिसमें कहा जागा कि आपके mobile number और mail ID पर एक one time password भेजा गया है जिसे OTP कहते हैं OTP को आपको verify करना है इसके लिए आपको यहाँ OK के option पर click करना है इसके बाद यहाँ mobile number की OTP लिखनी है और यहाँ mail ID के OTP लिखनी है इसके बाद validate OTP का option मिल जाएगा आपको इस पर click करना है click करने के बाद आपकी mobile के OTP successful verify हो जागी इसी प्रकार अपने mail ID के भी OTP को verify करना है इतना कुछ करने के बाद आपको इस tournament condition को accept करनी है और इसके बाद नीचे आपको capture मिल जाता है आपको इस box में लिखना है और इसके बाद re-verify के option पर click करना है click करते ही आपकी details से नीचे कुछ दिखाया जागा यह जो details आपने लिखा है इसके बगल में आपको box मिलेगा अगर आपका यह details सही है तो in box पे आपको सही का trick mark करनी है किसी भी options में गलत लगता है तो आपको पहले edit करना है इसके बाद box को accept करनी है और इसके बाद submit के option पे click करके OK की button पे click करना है इसके बाद आपके जो registration है वो complete हो जाती है यहाँ पे आपके details दिखा जाता है इस side में आपको registration number भी आपको मिल जाएगा इस page को print करने के लिए यहाँ print के button पे click करके इसे print out ले सकते हैं या तो आप इसका screenshot ले सकते हैं अब आविधन form apply करने के लिए सबसे पहले आपको log out करना पड़ेगा लगाउट करते हैं यहाँ पे आपको login करने का option मिल जाता है तो सबसे पहले यहाँ पर user ID और यहाँ पर password लिखना है यह user ID और password आपके mobile number और mail ID पर इनके द्वारा message के रूप में भीजा गया है user ID और password लिखने के बाद यहाँ पे आपको catcher मिलेगा आपको इस box में लिखना है इसके बाद login का button मिल जाता है आपको इस button पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद उसी page पे आपको redirect किया जागा जहाँ पे आपकी registration details आपको दिखायर जा रहा था यहाँ उपर आपको application form का link मिल जाएगा जश्ट आपको इस application form के option पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ click here to create application के option पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद एक नया page आपके सामने open होगा इसमें कई सारी options आपकी fill up रहेंगी कई सारी options आपको fill up करने पड़ेंगे आपको नीचे करना है सबसे पहले यहाँ पे पीता का first name लिखनी है middle name है तो लिख सकते हैं ने तो आप इसे खाली छोड़ सकते हैं इसके बाद last name लिखेंगे इसके बाद किस post के लिए आप आवेधन form apply करना चाहते हैं वो post यहाँ पे आप select करेंगे post select करते हैं यहाँ पे post code automatic add हो जाएगा इसमें कितना आपका pay skill salary है वो दिखाया जागा किस category में आप आप apply कर रहे हैं वो आपको यहाँ पे दिखाया जागा इसके बाद अपने nationality को select करना है अगर आप मद्धिपर्दिस के निवासी है तो यहाँ पे आप yes करेंगे इसके बाद आप कौन से category से आते हैं अपने category को यहाँ पे आप select कर लेंगे इसके बाद reservation category आपको यहाँ पे select करने का option मिल जाएगा और इसके बाद domicile certificate की details को add करना पड़ेगा अब यदि आप मद्धिपर्दिस के निवासी नहीं है तो यहाँ पे आप no करेंगे इसके बाद आपकी category क्या है वो category इसमें आप select करनेगे इसके बाद आपको reservation category में स्रिफ general category ही लिया जाएगा क्योंकि अगर आप मद्धिपर्दिस के निवासी नहीं होते हैं और इसमें vacancy को apply करने तो स्रिफ आपको general category में ही इसमें लिया जाएगा इसके बाद अपने domicile certificate की details add करनी है जैसे यहाँ पे अपने domicile certificate की authorized name लिखनी है यहाँ पे issue date select करना है यहाँ पे serial number या certificate number लिखनी है दिखिए अगर आप मद्धिपर्दिस के निवासी नहीं होते हैं तो यह certificate आप यहाँ पे नहीं देंगे details तो भी पर कोई दिक्कत नहीं होगा अगर आप मदिपर्दिस की निवासी होते हैं तो आपको certificate की details को mention करना ही पड़ेगा इसके बाद आपको नीचे करना है यदि आपका साधी हो चुका है तो यहाँ पर yes करेंगे और यहाँ पर अपना details mention करेंगे यदि नहीं होया तो इसमें आप no select करेंगे अपना additional details add करेंगे जैसे अगर आप कोई employment worker है, government या कहीं किसी में भी तो आपको यहाँ पर yes करना पड़ेगा और details आपको mention करनी पड़ेगी नहीं है तो इसमें आप no select करेंगे यदि आपको bikram award मिला है आप उसका winner है तो आपको यहाँ पर yes करना है नहीं तो आप इसमें no करेंगे आपका cast category कोई और है और किसी और cast category से आपने साधी किया है तो यहाँ पर yes करेंगे नहीं तो आप इसमें no करेंगे अगर आप EX service man है तो यहाँ पर yes करेंगे और यहाँ पर आपको details को mention करना पड़ेगा यदि आप नहीं है तो इसमें no को select करेंगे इसके बाद आपको यहाँ पर save and next का option मिल जाता है आपको इस पर click करना है save and next की button पर click करते ही आपकी जो data है वो successful save हो जागा यहाँ ok की button पर आपको click करना है इसके बाद आपको अपने address details को complete लिखनी है यदि आप same पते पर रहते तो आपको यहाँ पर एक button मिल जाता है आपको इस button पर yes करना है yes करते ही आपकी जो address से नीचे add हो जागा किसी और पते पर रहते तो आपको यहाँ पर no करना पड़ेगा और जिस पते पर आप रह रहा है वो पता इसमें आप लिख सकते हैं इसके बाद आपको नीचे save and next का button मिलता है आपको इस पर click करना है यह वी data आपका successful save हो जाएगा इसके बाद जो भी post select किये रहेंगे वो post के लिए जो qualification यहाँ पर मांगी जाते हैं उससे आपको fill up करना ही पड़ेगा अब जिनका cgpa की details है वो cgpa या grade की details को mention करने के यहाँ पर आपको details बताये गया है कि आपको अपना cgpa की details 100 में से out of कितना multiple result है वो mention करना है जिनका percentage से उनको कोई समस्या नहीं होगा तो सबसे पहले serial wise आपको qualification mention करनी है दस्वी के qualification में सबसे पहले board का नाम लिखेंगे इसके बाद institute या school का नाम लिखेंगे इसके दवारा किस माध्यम से pass हुए है वो आप select करेंगे और इसके बाद यहाँ पर कितना number पा है वो लिखेंगे maximum कितने number की होती है वो लिखेंगे percentage यहाँ पे automatic generate हो जाएगा इसके बाद passing year select करनी है यह percentage का हम बता रहे हैं अगर आप CGPA के दवारा qualified है तो CGPA select करेंगे CGPA में total आप कितना number पा है वो लिखेंगे इसके बाद total आपका कितना CGPA number है वो लिखेंगे इसके बाद CGPA की multiple factor यहाँ पे आपको लिखने है और यहाँ प है उसी प्रकार से अपना qualification details इसमें आप add करेंगे अपने सभी qualification को add करने के बाद आपको नीचे करना है यदि आपने कोई higher graduation degree qualified किया है तो उसका details आप इसमें लिख सकते हैं नहीं तो जितना भी qualification इसमें मांगी गई है उतना आप add कीजे वैसे जहाँ पे star mention की गई है उसे आ अधिप्रदेश में ही होगा अधर कहीं और state में नहीं होगा अपने exam city को select करने के बाद save and next के बटन पर click करना है इसके बाद आपकी data successful save हो जाएगा अब इसके बाद आपको अपने documents को upload करना है इसके बाद signature upload करनी है इसके बाद अपने date of birth certificate को upload करनी है अगर आपके बाद date certificate नहीं है तो आप 10 में की certificate upload करेंगे इसके बाद 10 में की mark sheet upload करेंगे इसके बाद intermediate की mark sheet upload करेंगे इसके बाद essential qualification की mark sheet upload करेंगे जैसे ITI का हो गया या degree हो गया या diploma का हो गया इसके बाद अपना higher qualification इसमें अगर आप दिये है तो वो आप add करेंगे नहीं तो आप इससे खाली इसमें 50 से 80 kb की size बागेगी है 200 dpi में होनी चाहिए jpg format में होनी चाहिए जिसकी dimension 3.5 से 4.5 की होनी चाहिए upload करने के लिए यहाँ पर drag and drop भी कर सकते हैं या तो आप इस पर click केजिए जहाँ पर अपना photograph रखे हैं वहाँ पर जाना है इसके बाद अपने documents को select करना है और open के option पर click करना है click करते ही आपकी file successfully add हो जाएगा इसके बाद आपको यहाँ close के button पर click करना है अब इसके बाद आपको यहाँ इसे open करना है इस पर click करके, अपने सबी documents को upload करने के बाद आप view के option पर click करके check करने के बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको कितना amount fee payment करना पड़ेगा वो दिखाया जागा, online fee payment करने के लिए आपको यहाँ check box पर click करना है, इसके बा के option पर click करके changes कर सकते हैं, form को submit करने से पहले अपने आविदन form की preview आप check कर लिजिए कि इसमें क्या क्या details आपने fill up किया है, और form को submit करने के लिए यहाँ पर submit का button मिल जाता है, आपको इस पर click करना है, अब जैसे आप submit के button पर click करते हैं, तो यहाँ पर application fee payment करने का option मिल जा आपको fill up करके दिखा रहे थे कि इस प्रकार से आप इस भरती को apply करेंगे, आगे का जो प्रोसेसर श्रिप आपको fee payment करना है, इसके बाद अपने application form की print out आप ले सकते हैं, तो वीडियो में बस इतना ही गाई, इस वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को like कीजेगा, अपने